नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले ये डिस्क्लेमर जरूर पढ़ें। पार्ट वन में हमने चर्चा करी थी कॉल और put option के परिवार के बारे में, जहाँ पर हम कॉल और put option को यूज करके डिफरेंट स्ट्रेटेजी बना सकते हैं, जिसमें हमने ये देखा था पार्ट वन में, जहाँ कॉल और put जो बाई स्ट्राइक थी वो अंदर की साइड थी सेल सेल स्ट्राइक के कंपैरिजन में। अब इस पार्ट टू में हम चर्चा करेंगे जो कॉल और put स्ट्राइक है बाई की, वो बाहर होंगी सेल के कंपैरिजन में। तो जैसे मैंने आपको बताया था पार्ट वन में कि जो बाय स्ट्राइक थी कॉल और put की वो अंदर की साइड थी, सेल की जो बाय और आ, सेल की जो साइड थी put और कॉल की वो बाहर की साइड थी। तो हमने जो है अलग-अलग तरह की स्ट्रेटेजी बनाई थी और हमने कॉल option option चेन के बारे में भी चर्चा करी थी। हम अब सीधे पार्ट टू पे चले जाते हैं। सो पार्ट टू में हम यहाँ चर्चा करेंगे डिटेल में कैसे स्ट्रेटेजी बनाई जा सकती है कॉल और put ऑप्शंस को यूज करके। जैसा मैंने आपको बताया कॉल और put ऑप्शंस जो दोनों जो है भाई बहन है और कॉल जो है वो put के बराबर होता है, put जो है कॉल के बराबर हो सकती है और दोनों इंटरचेंजेबल हैं और रिप्लेसेबल हैं। और option चेन के बारे में भी मैंने बताया था, अगर option चेन जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एट दी मनी की जो स्ट्राइक है ऊपर की साइड बढ़ रही है और नीचे की साइड जो है घट रही है। तो हम ऊपर की साइड की स्ट्राइक्स को दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, in the money put option बोल सकते हैं और OT OTM out of the money call option बोल सकते हैं। सिमिलरली हम जो है नीचे की साइड जो स्ट्राइक प्राइस घट रही है उसको हम in the money call option बोल सकते हैं और out of the money put option बोल सकते हैं। तो ये थी जानकारी option चेन के बारे में जिसको हमें इसमें एक तरीके से हमने यूज किया है। तो अब हम चर्चा करते हैं कि कॉल और put को कैसे यूज करते हुए स्ट्रेटेजी बिल्डअप कर सकते हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं इस वीडियो में पार्ट टू में कि सेल की जो स्ट्राइक प्राइस सेल की जो स्ट्राइक प्राइस है वो अंदर की साइड है, दोनों put और कॉल की कंपेयर टू बाय की strike price. So put option में आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है बाई प्राइस बाहर है बाई स्ट्राइक और सेल अंदर की साइड है। सिमिलरली कॉल जो कॉल की स्ट्राइक प्राइस है वो अंदर की साइड है और बाई की जो है बाहर की साइड है। तो हम कॉल की स्ट्रेटेजी पहले बना लेते हैं। यहाँ पर हमने अगर क्या कहते हैं एक नेकेड कॉल को सेल किया और एक नेकेड कॉल को बाय किया तो हम bear call spread बना सकते हैं। अगर हमने एक और नेकेड कॉल को बाय करके जोड़ दिया इसमें तो हमें कॉल रेशो बैक स्प्रेड मिल जाएगा। तो हमने कॉल रेशो बैक स्प्रेड की ऑलरेडी चर्चा कर रखी है अपने वीडियो में, तो आप जाके देख सकते हैं। हम put साइड के ओटीएम की स्ट्राइक की बात करेंगे। अब अगर हम एक नेकेड put को बाय करते हैं और एक नेकेड put को सेल करते हैं, दोनों को मिला देते हैं तो हमें बुल put spread मिल जाता है।
अगर हम बुल put spread में एक जो है नेकेड put को जोड़ देते हैं तो हमें put रेशियो बैक स्प्रेड मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं टू इस टू वन है ratio, put ratio back spread में भी और कॉल रेशियो बैक स्प्रेड में भी। तो मतलब यह है कि यहाँ पर दो जो है बाई की गई है, एक सेल किया गया है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। तो अब हम देखते हैं बुल put spread और bear call spread दोनों को हम मिला देते हैं तो कैसे शॉर्ट आयरन फ्लाई बना सकते हैं। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि क्या कहते हैं, जो हमारी सेल की स्ट्राइक है कॉल और put की अगर सेम हो जाए, मान लीजिए जो है ओटीएम जो कॉल है और ओटीएम put कहीं पर ATM पे आ जाए, दोनों की स्ट्राइक सेम हो जाए तो हमें शॉर्ट आयरन फ्लाई मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक अगर हम जो है सिर्फ बाई स्ट्राइक की बात करें ओटीएम put और ओटीएम कॉल की, तो हमें लॉन्ग strangle मिल जाएगा। सिमिलरली हम अगर सेल स्ट्राइक प्राइस की बात करें तो हमें शॉर्ट straddle मिल जाएगा, यानी कि हमारी जो कॉल और put है सेम स्ट्राइक ATM पे बेची गई है, हम उसको शॉर्ट straddle बना सकते हैं। हम अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम देखते हैं कि pull put pull put put spread और bear call spread दोनों को मिलाते हुए हम शॉर्ट ironcondor बना सकते हैं। दोनों को हमने मिला दिया तो शॉर्ट ironcondor बन गया हमारा। अगर हम शॉर्ट ironcondor में से सिर्फ बाय स्ट्राइक प्राइस की बात करें, जो कि जो दोनों थी put और कॉल थी बाय थी, तो हम लॉन्ग strangle बना सकते हैं। सिमिलरली हम सिर्फ सेल स्ट्राइक की बात करें, जो ओटीएम कॉल थी और ओटीएम put थी यहाँ पर सेल साइड, तो हम शॉर्ट strangle बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक ठीक है सारी चीजें। अब देखते हैं आगे कि दोनों लॉन्ग strangle और शॉर्ट strangle को हमने दोनों को मिला दिया। लॉन्ग strangle को दो ट्वाइस क्वांटिटी में और शॉर्ट strangle को सेम क्वांटिटी में दोनों को मिला दिया तो हमें लॉन्ग strangle रेशियो स्प्रेड मिल जाएगा और लॉन्ग batman मिल जाएगा। ये हम दूसरे तरीके से भी अचीव कर सकते हैं, लॉन्ग strangle रेशियो स्प्रेड और लॉन्ग batman. अगर हम put रेशियो बैक स्प्रेड को मिला दें कॉल रेशियो बैक स्प्रेड के साथ तो हमें सेम चीज मिलेगी। तो इस तरीके से हम डिफरेंट स्ट्रेटेजी बना सकते हैं using the put and call options. तो यहाँ पर इस Part 2 में ध्यान देने वाली बात है कि जो सेल, सेल स्ट्राइक प्राइस थी वो अंदर की साइड थी बाय के कंपैरिजन में। ठीक है दोस्तों, आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।